यस दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Testbook के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। दोस्तों एक बार बता दीजिए ऑडिबल एंड विजिबल है मेरे साथियों, क्या आप मेरी बातों को सुन पा रहे हैं, मुझे देख पा रहे हैं? एक बार जो भी मेरे दोस्त जुड़े हुए हैं एक बार कंफर्मेशन दे दीजिए, ऑडिबल एंड विजिबल है। और दोस्तों आज है 15 जुलाई, जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनते हैं उन सभी की हम लोग आज बात करने वाले हैं मेरे साथियों, मेरे दोस्तों। तो बस एक बार आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगा कि एक बार अपने भाई को कंफर्मेशन दे दीजिए, ठीक है। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ बच्चे। Okay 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 okay, good morning Neetu बच्चे, खुश रहो बच्चे, खुश रहो। एक बार नीतू बच्चे बता दो ऑडिबल एंड विजिबल है, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। आप ठीक है, आप सभी जानते हैं कि Testbook आप सभी के लिए दोस्तों बच्चे सुपर कोचिंग लेके आए हैं सुपर टीचर के साथ, जिसमें बहुत सारी बेनिफिट मिल रही है। वन स्टॉप सॉल्यूशन के तौर पे इसको दोस्तों देखा जा रहा है। और जितने भी गवर्नमेंट की जॉब है इन सभी की अगर तैयारी करना चाहते हैं आप, किसी भी एरिया की, किसी भी फील्ड में, किसी भी क्षेत्र में जाना चाहते हैं, उन सब के लिए दोस्तों वन स्टॉप सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रहा है सुपर कोचिंग दोस्तों Testbook का। साथियों मैं बता दूं, अगर आप BPSC की तैयारी करना चाहते हैं तो BPSC से के जुड़े हुए दोस्तों सुपर कोचिंग जैसे विद्या एजुकेशन के दोस्तों सर है राहुल चंद्रा दोस्तों, गुरु रहमान सर है दोस्तों, यहाँ पे आनंद सर के साथ आप जुड़ सकते हैं। साथ ही दोस्तों प्रीलिम के साथ साथ दोस्तों आपको मेंस की भी तैयारी यहाँ पे कराई जाती है। और मेरे साथियों मैं आपको बता दूं, अगर आप इनरोलमेंट कराते हैं तो आप पर मंथ तीन सौ तैंतीस रुपए का करवा सकते हैं। और मैं आपको साथियों बता दूं, मैक्सिमम इसमें डिस्काउंट के लिए आप अपने भाई का कोड यूज कर सकते हैं। कौन सा? V I R E N Viren twenty का कोड साथियों यूज कर सकते हो। साथियों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ बच्चे, आपको मैं ये भी बताना चाहता हूँ, ठीक है, वीरेन ट्वेंटी का कोड आप यूज कर सकते हैं बच्चे। साथ ही साथ दोस्तों आज का मैं पहला प्रश्न आप सभी के सामने रखता हूं और बिल्कुल शिद्दत के साथ बिना डरे दोस्तों जवाब देना है। आपसे पूछा गया दोस्तों, इनमें से किस संस्था का बर्न एंड प्लास्टिक सर्जरी विभाग association of plastic surgeon of India के सहयोग से एपीएस सुश्रुत फिल्म महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है? Burn and plastic surgery department of which of the following institution is collaboration with Association of Plastic Surgeons of India will organize APSI Sushruta Film Festival? Okay okay बच्चे, आपको बताना सही जवाब क्या होगा। आपको दोस्तों लगता है क्या है आई ए I I M S Bhubaneswar है क्या, या दोस्तों A I I M S Jodhpur है, I A I I M Delhi है, या फिर दोस्तों मैं बता दूं एम्स दोस्तों भोपाल है, किसके द्वारा मिलके? तो याद रखिएगा मेरे साथियों, अगर आपसे पूछे बहुत प्यारा क्वेश्चन बन सकता है कि दोस्तों इनमें से किस संस्था के द्वारा बर्न एंड प्लास्टिक सर्जरी विभाग के विभाग और दोस्तों ए आई I am S मिल के दोस्तों कौन सा फेस्टिवल ऑर्गेनाइज कर रहे हैं? तो याद रखिएगा दोस्तों plastic association of plastic Sushruta film महोत्सव का क्या किया जा रहा है दोस्तों, आयोजन किया जा रहा है। दिल्ली क्या साथियों ए आई I am S Delhi का बर्न एंड प्लास्टिक सर्जन विभाग association of plastic surgeon of India के सहयोग से दोस्तों ए पी एस I Sushruta film महोत्सव का दोस्तों 2022 का आयोजन करेगा। और मैं बता दूं यह 15 जुलाई यानी कि आज के दिन बारहवां राष्ट्रीय बारहवां राष्ट्रीय प्लास्टिक सर्जन दिवस को मनाने के लिए आयोजन किया जा रहा है। मैं आपको बता दूं आज कौन सा दिन भी है, आप देख सकते हैं ट्वेल्थ नेशनल प्लास्टिक सर्जरी दिवस भी है। तो आपसे पूछा जाए पंद्रह, क्या साथियों अगर आपसे पूछा जाए पंद्रह जुलाई को कौन सा दिवस मनाया जाता है, तो आप ये भी याद रख सकते हैं साथियों, कौन सा याद रखिएगा, नेशनल प्लास्टिक सर्जरी डे भी है। दोस्तों मैं आपको ये भी बता दूं यह film festival changing life with plastic and reconstructive surgery के थीम पर आधारित है। अगर इसका थीम अगर आपसे बच्चे पूछा जाए तो आज इसका थीम बताना है changing life with plastic and reconstructive reconstructive surgery इसका थीम है। साथियों मैं आपको बता दूं फिल्म फेस्टिवल की परिकल्पना परिकल्पना जो है वो देश भर में प्लास्टिक सर्जनों द्वारा किए गए सर्वोच्च कार्य को बढ़ावा देने के लिए उनको और ज्यादा प्रेरित करना, उत्साहित करना साथियों है। फेस्टिवल के दौरान प्लास्टिक सर्जरी पर आधारित बेहतरीन फिल्में दिखाई जाएंगी। दोस्तों जो ये फेस्टिवल आप देख रहे हैं, जो ए पी एस I Sushruta film महोत्सव है, इसमें ऐसी जो भी फिल्म बनी होंगी, जो भी फिल्म बने होंगे बच्चे जो प्लास्टिक सर्जरी पे आधारित होगी, वो देश के बारहवें नेशनल प्लास्टिक सर्जन डे पे जो सुश्रुत फिल्म महोत्सव है उस पे दोस्तों आधारित होगा। यह साथियों मैं आपको बता दूं, आपको मैं बता दूं साथियों, अगर आपसे पूछा जाए किसे भारतीय स्वदेशी विमान वाहक ने समुद्री परीक्षण में अपने चौथे संस्करण को पूरा किया था साथियों, कोई भी मेरा दोस्त बता सकता है क्या कौन सा वो विमान था साथियों? तो अगर आपसे पूछा जाए तो हमने पढ़ा था दोस्तों जिसने स्वदेशी विमान, क्या साथियों स्वदेशी विमान वाहक अगर पोर्ट के तौर पे हमने देखे चौथे चरण को सफलतापूर्वक परीक्षण किया था, तो ये बताओ आईएनएस वाघेल था या आईएनएस विक्रम विक्रांत था? तो दोस्तों कौन था? आईएनएस विक्रांत हम लोगों ने पढ़ा था साथियों। क्या बताइएगा, आईएनएस विक्रांत था बच्चे। अगर आपसे पूछा जाए साथियों, अगर आपसे पूछा जाए देश आजादी के अमृत महोत्सव। आप सभी जानते हैं कि हम आजादी के पिछहत्तर साल ऑर्गेनाइज कर रहे हैं और इसी पिछहत्तर साल के ऑर्गेनाइजेशन पे आजादी का आजादी का दोस्तों अमृत महोत्सव लॉन्च किया गया है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसी अवसर पे हर घर तिरंगा कार्यक्रम दोस्तों अलीगढ़ में, देश के अलग अलग राज्यों में दोस्तों क्या किया जा रहा है, हर घर तिरंगा कार्यक्रम दोस्तों ऑर्गेनाइज किया जा रहा है देश के पिछहत्तर साल के आजादी के दौरान दोस्तों। तो आप ये भी बता सकते हैं बच्चे, क्या कौन सा हर घर तिरंगा कार्यक्रम दोस्तों हाल ही में कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया है, तो अलीगढ़ में साथियों, अलीगढ़ में। आपको मैं बता दूं, अगर आपसे पूछा जाए साथियों सुनना, पंचकुला तो एक तो अभी हमने देखा था खेलो इंडिया यूथ गेम, क्या साथियों खेलो इंडिया यूथ गेम का फोर्थ संस्करण कहाँ पे हुआ था, हरियाणा के पंचकुला में साथियों, हरियाणा के पंचकुला में। लेकिन मैं आपको बता दूं पंचकुला में दोस्तों सेवेंटीन्थ नंबर का national institute of fashion technology का भी दोस्तों आगाज कहाँ पे किया जा चुका है दोस्तों, हरियाणा के दोस्तों सीएम मनोहर लाल खट्टर के द्वारा national institute of fashion technology, क्या साथियों national institute of fashion technology का हाल ही में उद्घाटन कहाँ पे किया गया है, तो आप बताइएगा दोस्तों 133 करोड़ रुपए से मेरे साथियों कहाँ पे किया गया है, आप बताइएगा हरियाणा के पंचकुला में, हरियाणा के पंचकुला में बच्चे। अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए भारत इंटरपोल डेटाबेस में, इंटरपोल डेटाबेस में दोस्तों बाल यौन शोषण के विरुद्ध लड़ने के लिए इंटरपोल का कौन सा मेंबर बना है, आप सभी जानते हैं इंटरपोल दुनिया भर के पुलिस, अलग अलग देशों के पुलिस ऑर्गेनाइजेशन की एक संस्था मेरे साथियों। और इंटरपोल के डेटाबेस में अगर मैं बात करूं कौन से, सीबीआई, क्या साथियों आई सी आई सी ए आई सी ए एस आई डेटाबेस में शामिल होने वाला है दोस्तों। भारत कौन सा मेंबर बना है, 68 मेंबर बना है, ये भी आप याद रखिए। आने वाले समय में दोस्तों जितने भी बाल यौन शोषण होते हैं उस पे दोस्तों कड़ी कार्रवाई की जाएगी। इंटरपोल के एक बयान के अनुसार सीबीआई, सीबीआई जो इंटरपोल मामलों के लिए भारत की एक नोडल एजेंसी है, डेटाबेस में शामिल हो गई है। और इंटरपोल अब भारत को ऑडियो विजुअल डेटा का उपयोग करके पीड़ितों को और दुष्व्यवहारों करने वाले को अपराध स्थल के बीच संबंधों की जांच की क्या देगा, अनुमति देगा। और दोस्तों भारत कौन सा मेंबर बना है, सबसे इंपॉर्टेंट है 68 मेंबर बना है साथियों। अगर आपसे पूछा जाए निम्नलिखित में से किसने मरम्मत के अधिकार पर एक व्यापक सांचा विकसित करने के लिए एक समिति का गठन किया है मेरे साथियों, which of the following has set up committee to develop a comprehensive framework on the right to repair. बता दो मेरे साथियों सही जवाब क्या होगा, सही जवाब यहाँ पे क्या बताने वाले हैं, ठीक है, मैं देख पा रहा हूं दोस्तों, एक बार अपने भाई के लेक्चर को प्लीज आप शेयर कर दीजिए, एक बार लाइक भी कर दो दोस्तों। क्या क्या ये जो डेटा है जो कि मरम्मत के अधिकार पर एक व्यापक ढांचा विकसित करने के लिए एक समिति का गठन किया है, क्या यह समिति department of chemical and petrochemical के द्वारा है, या डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन के द्वारा है, या डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन के द्वारा है, या डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर विभाग के द्वारा है बच्चे? ये यहाँ पे नीतू बच्चे का जवाब आता हुआ दिख रहा है और इंद्रजीत कुमार मेरे भाई निषाद हैं, ये भी जवाब देने की कोशिश कर रहे हैं केमिकल एंड पेट्रोकेमिकल। लेकिन याद रखिएगा मेरे साथियों, अगर आपसे पूछा जाएगा तो आप बताइएगा department of defence and production. साथियों मैं बता दूं, ओके ओके ओके, ठीक है ठीक है ठीक है, उपभोक्ता मामलों के डिपार्टमेंट ऑफ उपभोक्ता, डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर के सेटअप कमेटी डेवलपर के द्वारा comprehensive framework on the right to repair, the aim the framework of empower consumer. दोस्तों थोड़ी सी यहाँ पे दिक्कत है, आप बताइएगा दोस्तों उपभोक्ता उपभोक्ता मामलों के विभाग, क्या साथियों उपभोक्ता मामले के विभाग ने मरम्मत के अधिकार पर एक व्यापक ढांचा विकसित करने के लिए एक समिति का गठन किया है। ढांचे का उद्देश्य स्थानीय बाजार के उपभोग और उत्पाद खरीद को क्या करना है, सशक्त बनाना है, इंपावर करना है और व्यापार में सामंजस्य, क्या साथियों व्यापार में सामंजस्य स्थापित करना है। इसका उद्देश्य उत्पादों की सतत खपत को लगातार सस्टेनेबल सस्टेनेबल कंजप्शन को विकसित करना है और यहाँ पे ई कचरे में कमी पर जोर भी देना है। अगर आपसे साथियों पूछा जाए, बहुत प्यारा न्यूज है, अगर आपसे पूछा जाए टोटल छह व्यक्तियों को चुना जाता है दुनिया भर के, कौन से कार्यक्रम में दोस्तों? पोलैंड में एनालॉग अंतरिक्ष यात्री प्रशिक्षण जो केंद्र है में एनालॉग एनालॉग अंतरिक्ष यात्री कार्यक्रम को पूरा करने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति कौन बने हैं साथियों? सबसे उम, कम उम्र के। तो आपको अगर पूछा जाए साथियों तो क्या बताओगे, क्या बताओगे? जानवी डांगेटी। क्या साथियों अगर आपको याद हो तो जानवी, क्या साथियों जानवी डांगेटी को याद है ना भाई? डांगेटी, डांगेटी दोस्तों सबसे कम उम्र की, सबसे कम उम्र की दोस्तों बच्ची बनी थी जिसने दोस्तों एनालॉग अंतरिक्ष यात्री कार्यक्रम को क्या किया था, पूरा किया था, जो कि पोलैंड बेस्ड एनालॉग अंतरिक्ष यात्री प्रशिक्षण केंद्र है। दुनिया भर के मात्र छह व्यक्ति को ही चुना जाता है। तो जानवी डांगेटी को दोस्तों जरूर याद रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों इसरो का गठन कब हुआ था, इस्टेब्लिशमेंट जरा बताइए कब हुआ था साथियों। इसका अगर हेडक्वार्टर पूछे तो आप बताइएगा बैंगलोर है। और इसके अगर चेयरमैन पूछे मेरे साथियों तो चेयरमैन कौन है? एस सोमनाथन साथियों, एस सोम सोमनाथन दोस्तों, एस सोमनाथन इसके चेयरमैन है। और दोस्तों बताइएगा पंद्रह अगस्त पंद्रह अगस्त 1969 को, 15 अगस्त 1969 को इसरो का गठन किया गया था। कौन सा एक्सप्रेसवे भारत में पहले एलिवेटेड अर्बन एक्सप्रेस के रूप में विकसित किया जा रहा है साथियों? आपको बताया जाए, आपको बताना है तकरीबन 9000 करोड़ रुपए से 9000 करोड़ रुपए से बनाया जा रहा है, जो कि दोस्तों मैं बता दूं ये दिल्ली के दिल्ली के दोस्तों एक प्लेस है उसको और हरियाणा के दोस्तों गुरुग्राम को जोड़ेगा। आपको नाम बताना है। अगर आपसे पूछा जाए तेरह एक्सप्रेसवे, क्या साथियों देश में तेरह एक्सप्रेसवे एक्सप्रेसवे बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? देश का पहला पहला साथियों पहला राज्य कौन सा है? तो साथियों आप बता सकते हैं क्या पहला राज्य कौन सा है क्या? यस द्वारका एक्सप्रेस, यस प्रीति बच्चे ने का जवाब सही आया है, नीतू बच्चे का जवाब सही आया है, यहाँ पे राजू का जवाब सही आया है, रोनी बच्चे का जवाब सही आया है। दोस्तों यस मैं आपको बता दूं 9000 करोड़ रुपए से, सुनना 9000 करोड़ रुपए से दिल्ली का दोस्तों द्वारका, माफ करना दिल्ली के दोस्तों, दिल्ली के कौन से, दिल्ली के द्वारका दोस्तों एक्सप्रेसवे बताना, दिल्ली के, दिल्ली के दोस्तों द्वारका, दिल्ली का द्वारका और हरियाणा के गुरुग्राम को जोड़ेगा। तकरीबन 29 किलोमीटर का दोस्तों एक्सप्रेसवे है, जो भारत का पहला एलिवेटेड अर्बन एक्सप्रेसवे के रूप में देखा जा रहा है। और इस एक्सप्रेसवे का नाम क्या है दोस्तों? द्वारका एक्सप्रेसवे है। देश में दोस्तों तेरह एक्सप्रेसवे सबसे अधिक जनसंख्या वाला दोस्तों एक्सप्रेसवे की बात करोगे तो देश का पहला राज्य कौन बना है मेरे साथियों? यूपी बना है। अगर मेरे साथियों अगर आपसे पूछा जाए फिनलैंड में, सुनना, फिनलैंड में आयोजित 2022 विश्व मास्टर एथलीट चैंपियनशिप में 100 मीटर की स्प्रिंट को पूरा करने वाले और स्वर्ण पदक जीतने वाले दोस्तों लगभग 94 साल की दोस्तों उस महिला का नाम को बता देना है। महिला का नाम बताना है भगवानी, क्या दोस्तों भगवानी, क्या नाम था उनका? भगवानी, भगवानी देवी दोस्तों, भगवानी देवी डागर दोस्तों, डागर उनका नाम था, भगवानी देवी डागर दोस्तों नाम था। भगवानी देवी डागर ने दोस्तों फिनलैंड में आयोजित विश्व मास्टर एथलीट्स में 100 मीटर की दूरी को तय करके गोल्ड मेडल जीता बच्चे। ये जवाब आप भूल, यस यहाँ पे रोनी बच्चे का जवाब आ चुका है, बहुत बढ़िया। यहाँ पे प्रीति बच्चे का भी जवाब आ चुका है। दोस्तों आज से मैं डेली यही करूंगा कि आपको रिवीजन के लिए, ताकि आपका दिमाग चले, इस टाइप के क्वेश्चन को ऐड करना शुरू करूंगा। साथियों आपसे पूछा जा रहा है कि जुलाई में जारी the McMahon line a century of record नामक बुक के लेखक कौन है साथियों? आपसे पूछा जा रहा है क्या जे जे सिंह के द्वारा लिखा गया है द मैकमोहन लाइन, या साथियों डॉक्टर श्री राम चौरसिया के द्वारा, या एमडी मानेक के द्वारा, या साथियों किरण बेदी के द्वारा। दोस्तों फेयरलेस गवर्नमेंट गवर्नेंस की बात करें दोस्तों तो किरण बेदी याद रखना। लेकिन दोस्तों अगर आपसे बात किया जा रहा है द मैकमोहन लाइन और सेंचुरी ऑफ डिस्कार्ड की अगर आप बात करते हो बच्चे, यस आप लोग का बिल्कुल जवाब सही है, जे जे सिंह के द्वारा बच्चे। क्या? जे जे सिंह के द्वारा दोस्तों the McMahon line the century of discard नामक बुक पुस्तक के विमोचन किया गया है और इसे अरुणाचल प्रदेश के पूर्व राज्यपाल और पूर्व सेना अध्यक्ष जनरल जे जे सिंह के द्वारा दोस्तों लिखा गया है। पुस्तक भारत चीन सीमा विवाद, क्या साथियों इस पुस्तक में भारत और चीन विवाद पर पूर्व सेना प्रमुख के अनुभवों को और उनके रिसर्च यानी कि शोध पर आधारित है। मैकमोहन रेखा से संबंधित एक लघु फिल्म भी दिखाई गई है। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए भारत में इंटरनेट का जनक किनको कहा जाता है, भारत में सेंसस का जनक किनको कहा जाता है, भारत में दोस्तों बैंकिंग का जनक किसको कहा जाता है, भारत में दोस्तों ग्रीन ग्रीन रिवोल्यूशन का ग्रीन रिवोल्यूशन का जनक किसको कहा जाता है, भारत में दोस्तों बजट का जनक किसको कहा जाता है, तो दोस्तों आप क्या बता देंगे। भारत में दोस्तों मिसाइल मैन, मिसाइल मैन के नाम से किनको जाना जाता है, भारत में दोस्तों रॉकेट मैन के नाम से किनको जाना जाता है, जरा बता दीजिए आप किनको बताएंगे। यस मैं देख पा रहा हूं सबसे रिवोल्यूशन ग्रीन रिवोल्यूशन को एम एस स्वामीनाथन रोनी बच्चे ने बता दिया है। ठीक है मैं लिखते हुए चलता हूं, आप बता रहे ग्रीन रिवोल्यूशन को, बिल्कुल सही बात है, एम एस स्वामीनाथन, स्वामीनाथन को दोस्तों बोला जाता है। और मैं बता दूं भारत के पहले व्यक्ति भी हैं जिनको वर्ल्ड फूड प्राइज, क्या साथियों विश्व खाद्य अगर पुरस्कार की बात करें तो एम एस स्वामीनाथन को मिला था। अगर आप 2022 में बात करें वर्ल्ड फूड प्राइज की तो डॉक्टर सिंथिया को हम लोगों ने पढ़ा था। बजट के जनक किनको माना जाता है दोस्तों, जेम्स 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 विल्सन को, जेम्स विल्सन को दोस्तों बजट का जनक माना जाता है। अगर दोस्तों मिसाइल मैन के नाम से जाना जाए तो दोस्तों ए पी जे अब्दुल कलाम को, रॉकेट मैन के नाम से किसको जाना जाता है दोस्तों, के शिवम को, के शिवम को दोस्तों। बैंक का जनक दोस्तों भारत में, भारत में दोस्तों अगर बैंकों का जनक पूछा जाए, एक सेकंड साथियों, बैंकों का जनक पूछा जाए दोस्तों किसको माना जाता है, तो याद रखिएगा नरसिम्हन को साथियों, किनको, नरसिम्हन, नरसिम्हन, नरसिम्हन को माना जाता है। सेंसस का जनक दोस्तों किसको माना जाता है, लॉर्ड मेयो को, लॉर्ड मेयो को माना जाता है। और इंटरनेट का जनक किसी मेरे साथी का जवाब आया है क्या दोस्तों, हमने पढ़ा था विजेंद्र के सिंघल को, क्या साथियों याद होगा, विजेंद्र, विजेंद्र के सिंघल, बे विजेंद्र के सिंघल को पढ़ा था, जिनका हाल ही में दोस्तों क्या हो गया था, देहांत हो गया था। और विजेंद्र के सिंघल को हम भारत में इंटरनेट का जनक भी मानते हैं, इंटरनेट का जनक भी मानते हैं, आपको याद रखना है बच्चे। अगर आपसे पूछा जाए साथियों, आपसे पूछा जाए which of the following state में एक व्यक्ति जिसकी एक इलाज के दौरान मौत हो गई, उसमें ई एम एम नकारात्मक आवृत्ति वाला एक A plus B blood group वाला एक अनोखा ब्लड ग्रुप देखा गया। कुल मिला के दोस्तों एक व्यक्ति हैं और वो दुनिया के दसवें व्यक्ति बने हैं अपने देश के किस राज्य के, जिनका दोस्तों एक ब्लड जो ग्रुप है अलग मिला है। कुल मिला के आपसे ये बात किया जा रहा है, ये आपसे ये बात किया जा रहा है। यस, यहाँ पे मैं बता दूं, यहाँ पे मैं बता दूं साथियों, प्रीति बच्चे का, कश्ती मेरे भाई का, प्रीति का, नीतू का, रोनी बच्चे का, राजू का, आप सभी का जवाब बहुत खूबसूरती के साथ आया है दोस्तों। ये वही राज्य है गुजरात। दोस्तों याद रखिएगा, गुजरात के एक व्यक्ति जिसकी इलाज के दौरान मौत हो गई, ठीक है, इलाज के दौरान मौत हो गई, अनोखा मतलब एक प्रकार का अलग अलग ब्लड ग्रुप मिला है। यह देश का पहला, अपने अगर देश की बात करोगे तो यह इस प्रकार का पहला केस देखने को मिला है, और दुनिया का अगर देखोगे तो इस टाइप का दसवां केस देखने को मिला है। शोधकर्ताओं को एक निष्कर्ष पर पहुंचने, इस निष्कर्ष पर पहुंचने के लिए एक साल लग गए चेक करने में, जांच करने में कि ये किस प्रकार का ब्लड ग्रुप है। यह ब्लड ग्रुप ई एम एम नकारात्मक आवृत्ति वाला A B plus blood group था, और ओ ए बी और ए बी मानव शरीर में पाए जाने वाले सामान्य, सामान्य रूप से मानव शरीर में ओ ए बी या फिर ए बी क्या पाए जाते हैं दोस्तों, रक्त पाए जाते हैं, ब्लड ग्रुप पाए जाते हैं। जबकि दोस्तों ये एक प्रकार का अलग ही था। भारत का इस टाइप में देखा जाए तो पहला केस था, दुनिया में देखा जाए तो दसवां केस था, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करूं साथियों, अगर आपसे पूछा जाए ऑपरेशन परिवर्तन की बात करें, ऑपरेशन परिवर्तन, तो दोस्तों ऑपरेशन परिवर्तन किससे जुड़ा हुआ है? ऑपरेशन परिवर्तन किससे जुड़ा हुआ है मेरे साथियों, आप बता सकते हैं। अगर आपसे पूछा जाए, अगर आपसे पूछा जाए ऑपरेशन परिवर्तन दोस्तों भांग की खेती, क्या साथियों भांग की खेती को, भांग की अवैध खेती को रोकने के लिए, भांग की अवैध खेती को क्या करने के लिए दोस्तों, रोकने के लिए दोस्तों किसने, आंध्र प्रदेश पुलिस ने, आंध्र प्रदेश पुलिस ने दोस्तों कौन सा प्रोग्राम चलाया था, ऑपरेशन परिवर्तन चलाया था बच्चे, अगर आपको याद हो। यस देख, हाँ, भांग की खेती को रोकने के लिए। यस बच्चे, अगर मैं नेक्स्ट को, नेक्स्ट की मैं पूछूं, मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना की अगर बात करें कौन सा राज्य लेके आया है। और यहीं पे एक और मैं जोड़ दूं, अगर दोस्तों आपसे पूछा जाए सेहत, क्या साथियों सेहत नाम का, सेहत, सेहत नाम का दोस्तों जो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है, प्रधानमंत्री क्या है, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है, सेहत के नाम से इसी योजना को किस राज्य में, क्या साथियों किस राज्य में शुरू किया गया है? तो याद रखना है जम्मू एंड कश्मीर में। और जम्मू एंड कश्मीर का सांबा, क्या साथियों सांबा डिस्ट्रिक्ट देश का पहला डिस्ट्रिक्ट बना है जहां पे हंड्रेड परसेंट दोस्तों मैं बता दूं जहां पे हंड्रेड परसेंट दोस्तों लोगों को क्या किया जा चुका है, गोल्डन, क्या साथियों गोल्डन कार्ड दिया जा चुका है साथियों, याद रखिएगा। और मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना किस राज्य का है? तो आप बताइएगा मध्य प्रदेश का। क्या करने के लिए दोस्तों, इंटरप्रीनरशिप को क्या करने के लिए, बढ़ावा देने के लिए बच्चे, इंटरशिप इंटरप्रीनरशिप को दोस्तों बढ़ावा देने के लिए। अगर नेक्स्ट पास बात करूं दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए फूल देई फेस्टिवल कौन से राज्य का है, अगर आपसे पूछा जाए हरेला, हरेला फेस्टिवल कहाँ का है, अगर दोस्तों आपसे पूछा जाए हरेली फेस्टिवल कहाँ का है, तो दोस्तों आपको बताना है। आपसे पूछा जाए फूल देई फेस्टिवल कहाँ का है या हरेला फेस्टिवल कहाँ का है, तो दोस्तों याद रखिएगा उत्तराखंड का है बच्चे। फूलदेई फेस्टिवल भी कहाँ का है, उत्तराखंड का है। हरेला फेस्टिवल भी कहाँ का, उत्तराखंड का है। लेकिन दोस्तों अगर आपसे पूछे हरेली फेस्टिवल कहाँ का है, तो याद रखिएगा छत्तीसगढ़। क्या साथियों छत्तीसगढ़ का, कहाँ का है, छत्तीसगढ़ का है बच्चे, छत्तीसगढ़ का। अगर आपसे पूछा जाए साथियों निम्नलिखित में, निम्नलिखित पूर्व भारतीय कप्तानों में से किसे जुलाई 2022 में ब्रिटिश संसद द्वारा सम्मानित किया गया बच्चे, इनमें से कौन से वो क्रिकेटर हैं जिनको दोस्तों हाल ही में सम्मानित किया गया है, आपको बताना है। निम्नलिखित में से पूर्व भारतीय कप्तान में से किसे जुलाई 2022 में ब्रिटिश संसद के द्वारा सम्मानित किया गया है? क्या वो वीरेंद्र सहवाग हैं, एम एस धोनी हैं, सौरव गांगुली हैं, सचिन तेंदुलकर हैं? तो बिल्कुल आप लोगों का जो जवाब है क्रांतिकारी है बच्चे, बिल्कुल आप सही डायरेक्शन में जाते हुए दिख रहे हो, एक नंबर काम है साथियों। और यकीन मानिए ये आप लोग का जो डेडिकेशन है जल्द ही दिखेगा रियल एग्जाम में बच्चे। भारत के पूर्व कप्तान के रूप में बीसीसीआई के अध्यक्ष सौरव गांगुली को 13 जुलाई 2022 को ब्रिटिश संसद के द्वारा सम्मानित किया गया। उन्हें 13 जुलाई को सम्मानित किया गया क्योंकि उन्हें 13 जुलाई 2002 को में ने, नेटवेस्ट की अंतिम जीत में भारत का नेतृत्व किया था और ठीक 20 साल बाद उसी दिन उन्हें उसी शहर में सम्मानित किया गया और उन्हें 2019 में बीसीसीआई के अध्यक्ष के रूप में क्या किया गया साथियों, चुना गया। साथियों अगर आपसे पूछा जाए हाल ही में दोस्तों और कौन कौन से न्यूज हैं जो अवार्ड में, अवार्ड के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, तो मैं बताना चाहूंगा मिशेल पूनावाला को जुलाई 2022 में एनआरआई वर्ल्ड समिट में यूनाइटेड किंगडम के शिरोमणि पुरस्कार से सम्मानित किया गया। फिर से मैं बोलता हूं, मिशेल पूनावाला को, क्या साथियों, मिशेल पूनावाला को एनआरआई वर्ल्ड समिट के दौरान यूनाइटेड किंगडम के शिरोमणि पुरस्कार से सम्मानित किया गया। वहीं मैं बात करूं दोस्तों भारत के विजय अमृत राज्य को गोल्डन अचीवमेंट अवार्ड 2021 के प्राप्तकर्ता के रूप में नामा, नामांकित किया गया है। वहीं मैं बात करूं साथियों डॉक्टर विश्व करियप्पा बी एस को बेंगलुरु में आयोजित एक समारोह में अचीवर ऑफ बेंगलुरु पुरस्कार से सम्मानित किया गया। किनको? विश्व करियप्पा को अचीवर ऑफ बेंगलुरु पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। वहीं मैं बात करूं दोस्तों एक लेखक एंड पत्रकार है जिनका नाम है वेस्ली मॉर्गन ने अपने सैन्य और खुफिया लेखन के लिए दोस्तों विलियम ई कॉल्बी पुरस्कार, क्या विलियम ई कॉल्बी पुरस्कार दोस्तों किसके लिए, सैन्य एंड खुफिया लेखन के लिए किसको मिला है, वेस्ली मॉर्गन को मिला है। मुंबई में पेरू के पूर्व मानद कौशल आर आर्देशिकर बीके दुबासा ने अप्रैल 2022 में पेरू जॉस गैग्रोरियर पांच सोल्डन की क्या साथियों राजनयिक सेवा में ऑर्डर ऑफ मेरिट जो अवार्ड है वो प्राप्त किया है। वहीं मैं आपको साथियों बताना चाहता हूं बबीता सिंह को शिक्षा, खेल और कला, संस्कृति और कूटनीति के माध्यम से शांति को बढ़ावा देने के लिए, किनको साथियों, बबीता सिंह को शांति को बढ़ावा देने के लिए दोस्तों गोल ग्लोबल ग्लोबल पीस एम्बेसडर के रूप में सम्मानित किया गया है। वहीं मैं साथियों मैं आपको बता दूं तारणी तारणी गोयल को अप्रैल 2022 में बुडापेस्ट हंगरी में वुमेन इंटरनेशनल मास्टरमाइंड का खिताब दोस्तों क्या किया है, हासिल किया है बच्चे। तो यस आप याद रखिएगा ये सभी बातें। डायरेक्ट आपको धीरे धीरे दोस्तों रिवीजन करते हुए चलना बच्चे, रिवीजन करते हुए चलना। दोस्तों पहली बार केंद्र सरकार ने एक निजी कंपनी को दर्द निवारक कफ सिरप और यहां तक कि कैंसर की दवाई बनाने के लिए इस्तेमाल होने वाले एल्कलाइड को निकालने के लिए अफीम का अफीम के प्रसंस्करण की अनुमति दे दी गई है, वो इनमें से कौन सी कंपनी है बच्चे, कौन सी कंपनी आपको बताना है। For the first time the central government allow allow a private company to process opium to extract alkaloid use the make pain killer, cough syrup and even cancer drug. दोस्तों आपको बताना बजाज, सबसे पहले मैं अगर बात करूं यहाँ पे आप लोगों का जवाब कस्ती मेरे भाई का जवाब हो गया, प्रीति बच्चे का जवाब हो गया, रोनी बच्चे का जवाब हो गया, नीतू बच्चे का जवाब हो गया, बहुत खूबसूरती के साथ। यस, बजाज हेल्थ केयर बच्चे, बजाज हेल्थ केयर पहली बार केंद्र सरकार ने एक निजी कंपनी बजाज हेल्थ केयर को दर्द निवारक, कफ सिरप और यहां तक कि कैंसर की दवाई बनाने के लिए इस्तेमाल होने वाले कौन से मटेरियल साथियों, एल्कलाइड को निकालने के लिए अफीम के प्रसंस्करण को क्या दे दी है दोस्तों, अनुमति दे दी है। Central bureau of narcotics Gwalior किसानों को अफीम पोस्ट की खेती करने का लाइसेंस देता है, खेती का पर्यवेक्षण और नियंत्रण करता है और लाइसेंस प्राप्त किसानों द्वारा अफीम की खेती। वैसे दोस्तों अफीम जानते हैं एक प्रकार का नशे युक्त नशा के लिए बहुत ज्यादा यूज किया जाता है, लेकिन दोस्तों मेडिसिन बनता है तो अफीम का वहां पे क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ नारकोटिक्स इसकी देखरेख करता है, जो दोस्तों मध्य प्रदेश के ग्वालियर के कुछ किसानों को इसका लाइसेंस दिया गया है। वहीं से किसानों को दोस्तों, किसानों से कांटेक्ट करेगा बजाज हेल्थ केयर, और दोस्तों जो भी प्रसंस्करण है उसकी क्या करेगा दोस्तों, जो भी दवाई यूज होने वाली है उनका इस्तेमाल के लिए एल्कलाइड को निकालने का काम करेगा। अगर आपसे पूछा जाए साथियों, सुनना, अगर आपसे पूछा जाए इन्वायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स में भारत की रैंकिंग क्या है, आपसे पूछा जाए इंडिया की रैंकिंग बच्चे क्या है, तो आपको छाप देना है। अगर आपसे पूछा जाए वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत की बच्चे रैंकिंग क्या है, तो आप क्या बताना चाहोगे, क्या बताना चाहोगे? अगर आपसे इन्वायरमेंट, यस मैं देख रहा हूं, याद रखिएगा 180 भारत की दोस्तों इन्वायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स में भारत की रैंकिंग बहुत खराब है, 180 है, जबकि मैं टॉप पे मैं बात करूं बच्चे तो याद रखना डेनमार्क है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स क्या साथियों, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत की रैंकिंग पूछा जाए तो यहां भी भारत की रैंकिंग कुछ खास नहीं है बच्चे। हमारे देश में पत्रकारों का जो आवाज है या फिर उन पे अटैक है वो लगातार बढ़ ही रहे हैं।
वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत की रैंकिंग क्या है दोस्तों? 150 है। आप सभी जानते हैं ना, तीन मई को तीन मई को वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे भी ऑर्गेनाइज किया जाता है। अगर दोस्तों वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में आपसे पूछा जाए भारत की रैंकिंग क्या है बच्चे, इंडिया की रैंकिंग क्या है, तो क्या बताओगे? अगर आपसे पूछा जाए साथियों ग्लोबल स्किल में भारत की रैंकिंग क्या है, ग्लोबल स्किल इंडेक्स में भारत की रैंकिंग क्या है, तो भारत की रैंकिंग वन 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 कह रहा हूँ सिक्सटी एट है, जबकि वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में भारत की रैंकिंग कितनी है? थर्टी सेवंथ है साथियों, थर्टी सेवंथ हम लोगों ने हाल ही में पढ़ा था। यस बच्चे, अड़तालीस नहीं है, सिक्सटी एट है बच्चे, अड़तालीस नहीं है बच्चे। रोनी कॉम्पिटिटिवनेस में सैंतीस था बच्चे, शायद हम लोगों ने पढ़ा था अगर आपको याद हो, सैंतीस है। हाँ गलती से मुझे लग रहा टाइप हो गया है, गलती से टाइप हो गया होगा, ठीक है। ग्लोबल स्किल में, ग्लोबल स्किल इंडेक्स में बच्चे भारत की रैंकिंग कितनी है? अड़सठ है। अगर मेरे साथियों आपसे पूछा जाए रेमंड के कार्यकारी उपाध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, किसे नियुक्त किया गया है? Who has appointed as the executive vice chairman of Raymond? दोस्तों कौन है? परमेश्वर अय्यर तो नीति आयोग के हैं, अतुल सिंह है बच्चे, आर के गुप्ता है, या आपसे पूछा जाए परितोषी त्रिपाठी है। अतुल बता रहे, कश्ती मेरे भाई बता रहे हैं कि सर अतुल हो सकता है क्या, अतुल हो सकता है क्या? एक का कंफर्मेशन और मिल जाए फिर मजा आ जाए। दोस्तों मैं आपको बता दूं कश्ती मेरे भाई आप बिल्कुल सही सोच रहे हो। आप बताइएगा दोस्तों अतुल कौन चुने गए हैं रेमंड के कार्यकारी उपाध्यक्ष के तौर पे किनको चुना गया है दोस्तों? अतुल सिंह को चुना गया है। मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं साथियों, रेमंड के रेमंड ने कोका कोला इंडिया के पूर्व प्रमुख अतुल सिंह को अपना कार्यकारी उपाध्यक्ष के उपाध्यक्ष नियुक्त किया है। भविष्य के लिए तैयार संगठन बनाने के लिए यह एक महत्वपूर्ण कदम है जिसे स्थापना के बाद संस्थापक सिंघानिया परिवार द्वारा चलाया जा रहा है। कपड़ा, परिधान, खुदरा, रिटेल आदि बहुत सारे सेक्टरों में दोस्तों ये संस्था क्या करती है, काम करती है। कुल मिला के दोस्तों अगर चेयरमैन और एमडी की बात करें रेमंड की, तो आप बताइएगा गौतम हरि सिंघानिया। अगर कार्यकारी उपाध्यक्ष वाइस चेयरमैन के तौर पे किनको अपॉइंटमेंट किया गया है, तो आप याद रखिएगा किनको, अतुल सिंह को दोस्तों अपॉइंटमेंट किया गया है। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए सुनना, झारखंड का वो कौन सा गांव है या वो कौन सा डिस्ट्रिक्ट है साथियों, कौन सा डिस्ट्रिक्ट है झारखंड का जो दोस्तों भारत का पहला become the first country first district have library in every village. जो भी वो डिस्ट्रिक्ट है, आप सभी जानते हैं हर एक राज्य में डिस्ट्रिक्ट होते हैं और डिस्ट्रिक्ट के अंदर गांव होते हैं, तो हर एक गांव में लाइब्रेरी, पुस्तकालय स्टैब्लिश किया गया है। आपको बताना है उस डिस्ट्रिक्ट का नाम क्या है बच्चे, कोई भी बता सकता है, कोई भी बता सकता है क्या? तो याद रखना जमात्रा नाम का डिस्ट्रिक्ट है। कौन सा साथियों? अगर आपसे पूछा जाए जमात्रा, जमात्रा नाम का जो डिस्ट्रिक्ट है बच्चे, कहाँ का? झारखंड का जमात्रा नाम का जो डिस्ट्रिक्ट है, इस डिस्ट्रिक्ट के हर एक गांव में दोस्तों क्या है? लाइब्रेरी है। समझ लो कि देश कहाँ से कहाँ आगे बढ़ रहा है मेरे साथियों। शिक्षा का हमारे देश में किस तरह प्रवाह हो रहा है कि हमारे देश की दोस्तों लोग हो या फिर गवर्नमेंट हो, शिक्षा को बढ़ावा देने का हर एक प्रयास कर रही है। साथियों आपको याद होगा झारखंड की हम बात करते हैं तो दोस्तों अगर थर्टी थर्टी फर्स्ट मई को दोस्तों नो टबैको डे मनाया जाता है और उसी दौर पे तंबाकू को क्या दोस्तों, तंबाकू को रिड्यूस करने के लिए दोस्तों डब्ल्यू एच ओ के द्वारा इसको अवार्ड भी दिया गया था झारखंड को मेरे साथियों, अगर आपको याद होना चाहिए। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करूं, या जमात्रा को भूलना नहीं है साथियों, जमात्रा को दोस्तों जरूर याद रखना है। कैप्टन मेरे भाई यार बहुत अच्छा लग रहा है, कैसे हो यार? यस कैप्टन मैं बहुत अच्छा हूं मेरे भाई, आप कैसे हो ये बताओ। अगर आपसे पूछा जाए इंडिया का पहला उस कोर्ट का नाम बताइए जो एक, एक जनवरी 2022 से भारत का पहला कोर्ट बन गया, जो कि दोस्तों क्या हो गया, पेपरलेस हो गया। और टोटल कोर्ट की संख्या भारत में, टोटल हाई कोर्टों की संख्या कितनी है साथियों, अगर आपसे पूछा जाए तो टोटल 25 हाई कोर्ट है। अगर मेरे साथियों आपसे पूछा जाए कौन सा बहुत ओके, हाँ यस, यहाँ पे प्रीति बच्चे का जवाब, यहाँ पे रोनी का जवाब बिल्कुल सही आ चुका है। भारत का पहला हाई कोर्ट कौन सा है दोस्तों? केरला, केरला हाई कोर्ट है, केरला हाई कोर्ट है जो दोस्तों टोटल डिजिटल माध्यम से, क्या टोटल डिजिटल माध्यम से काम कर रहा है और वहां पे किसी भी प्रकार का दोस्तों पेपर के वर्क नहीं होता है। तो ऐसा करने वाला भारत का पहला हाई कोर्ट कौन बना है? केरला हाई कोर्ट बना है बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करता हूं, स्पेस टेक स्टार्टअप अग्निकुल कॉस्मोस ने किस शहर में भारत का पहला रॉकेट इंजन कारखाना खोला है? In which city space tech startup Agnikul Cosmos open India's first rocket engine factory? दोस्तों बेंगलुरु, हैदराबाद, मुंबई या फिर चेन्नई बच्चे, कहां पे आपको लगता है, कहां पे लगता है? ठीक है, ठीक है, आपको बताना है सही जवाब क्या है। यहाँ पे एक नए मेरे भाई जुड़ चुके हैं जिनका नाम है आरबी आरबी साथियों, और ये भी बता रहे हैं कि सर डी जवाब पे जवाब ठोक दीजिए। चेन्नई में दोस्तों खोला गया है। कहाँ पे? चेन्नई में दोस्तों खोला गया है। मैं आपको बता दूं, स्पेस टेक स्टार्टअप अग्निकुल कॉस्मोस ने चेन्नई में साथियों, चेन्नई में three D printing rocket engine, क्या साथियों, three D printing rocket engine बनाने वाले भारत के पहले कारखाने का उद्घाटन किया है। यह सुविधा का नाम रॉकेट फैक्ट्री वन रखा गया है। क्या नाम रखा गया है मेरे साथियों? रॉकेट फैक्ट्री वन रखा गया है। और इसका अनावरण टाटा सन्स, क्या साथियों, इसका उद्घाटन किसके द्वारा, या फिर दोस्तों बात करें टाटा सन्स के अध्यक्ष एन चंद्रशेखरन और इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथन ने किया साथियों। यह इकाई यह इकाई three D printing rocket engine बनाने के लिए एडिक्टिव मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेगी। अगर साथियों आपसे पूछा जाए स्कूल चलो अभियान किस राज्य ने दोस्तों hundred percent hundred percent primary and secondary enrolment को बढ़ावा देने के लिए स्कूल चलो अभियान चलाया था। अगर आपसे पूछा जाए भारत का पहला पैरा बैडमिंटन एकेडमी किस राज्य के द्वारा दोस्तों शुरू किया गया है। अगर दोस्तों आपसे पूछा जाए ई पंचायत अवार्ड में दोस्तों बेस्ट, क्या साथियों, बेस्ट स्टेट का किताब किसको मिला है, तो यूपी को मिला है। भारत का पहला पैरा बैडमिंटन एकेडमी दोस्तों यूपी के दोस्तों कहाँ पे, लखनऊ में दोस्तों खोला जा रहा है। अगर आपसे पूछा जाए स्कूल चलो अभियान दोस्तों हंड्रेड परसेंट प्राइमरी और सेकेंडरी सेकेंडरी स्कूलों में बच्चों के इनरोलमेंट को बढ़ावा देने के लिए उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने दोस्तों चलाया है। याद रखिएगा उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने मेरे साथियों चलाया है। ठीक है, मैं नेक्स्ट क्वेश्चन, गुड मॉर्निंग मेरे भाई, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। अगर दोस्तों आपसे पूछा जाए टाइम पत्रिका के किस भारतीय शहर को 2022 के विश्व के महात्म स्थानों की सूची में सूचीबद्ध किया गया है, क्या भुवनेश्वर है, अहमदाबाद है, मुंबई है या फिर बेंगलुरु है? इनमें से कौन से शहर को टाइम पत्रिका के किस भारतीय शहर को 2022 के विश्व के महानतम स्थानों की सूची में सूचीबद्ध किया गया है? दोस्तों जब स्थान की बात आती है तो ट्री सिटी, क्या साथियों, tree city of the tree city of the world का बात आ जाता है। और याद रखना है tree city of the world में भारत का दोस्तों मुंबई और भारत का दोस्तों हैदराबाद को चुना गया है। यानी कि दोस्तों अर्बनाइजेशन के साथ साथ पेड़ पौधे को लगाना नहीं छोड़ा। अगर आपसे पूछा जाए यहाँ पे अहमदाबाद और केरला, दोस्तों आपसे पूछा जाए कि टाइम पत्रिका के किस भारतीय शहर को, तो याद रखिएगा अहमदाबाद को। और मैं बता दूं 2017 में भारत का पहला सिटी है पहला सिटी है मेरे साथियों जो कि यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी क्या हुआ था, अहमदाबाद को क्या किया था, किया गया था, सूचीबद्ध किया गया था। तो अहमदाबाद शहर और केरला राज्य को दोस्तों टाइम पत्रिका ने 2022 के विश्व के महानतम स्थानों की सूची में सूचीबद्ध किया है और उन्हें घूमने फिरने के लिए 50 असाधारण स्थलों की सूची सूचीबद्ध किया गया है। सूची के अन्य स्थानों में रास रास अल खेमा, संयुक्त अरब अमीरात और पार्क सिटी उहाट, सियोल और ग्रेट बैरियर रीफ ऑस्ट्रेलिया भी क्या है, शामिल है। लेकिन अपने देश का अहमदाबाद और केरला को मेरे साथियों याद रखिएगा, केरला को याद रखिएगा। अगर दोस्तों आपसे पूछा जाए जम्मू एंड कश्मीर के कौन कौन से फेस्टिवल है, तो क्या मेरे साथियों आप बता सकते हो जम्मू एंड कश्मीर के दोस्तों कौन कौन से फेस्टिवल हैं? अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों, एक बार सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने बिहार जो चैनल है यूट्यूब का सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथियों अगर आप पहली बार जुड़ रहे हैं तो प्लीज आप सभी लोग सब्सक्राइब जरूर कीजिए मेरे भाई। अगर आपसे पूछा जाए जम्मू एंड कश्मीर में कौन कौन सा है, तो कंचौठ, कंचौठ फेस्टिवल कहाँ का है, तो जम्मू एंड कश्मीर का मेरे साथियों। अगर आपसे पूछा जाए टूलिप, क्या टूलिप फेस्टिवल कहाँ का है, तो आप बताइएगा जम्मू एंड कश्मीर का। अगर आपसे पूछा जाए हरत, क्या साथियों हरत फेस्टिवल कहाँ का है, जम्मू एंड कश्मीर का। अगर आपसे पूछा जाए साथियों एप्पल, एप्पल फेस्टिवल कहाँ का है, तो जम्मू एंड कश्मीर का मेरे साथियों। एप्पल फेस्टिवल कहाँ का है, जम्मू एंड कश्मीर का साथियों, ये याद रखिएगा। यस, यहाँ lavender festival, bird, yes yes lavender festival हाल ही में दोस्तों ऑर्गेनाइज किया गया था। और मैं आपको बता दूं भारत में पहली बार बर्ड फेस्टिवल भी, क्या साथियों जम्मू एंड कश्मीर में कौन सा बर्ड फेस्टिवल भी दोस्तों ऑर्गेनाइज किया गया था। अगर आपसे पूछा जाए तो याद रखिएगा जम्मू एंड कश्मीर में बच्चे, जम्मू एंड कश्मीर में। दोस्तों गुजरात और राजस्थान के में कनेक्टिविटी प्रदान करने के करने और गतिशील गतिशीलता में सुधार करने के लिए केंद्र मंत्री द्वारा किस रेलवे लाइन को मंजूरी दे दी गई दे दी गई है? क्या उस रेलवे लाइन का अहमदाबाद अहमदाबाद वीर मगाम रेलवे लाइन है, अहमदाबाद उदयपुर है, या फिर Anand Anand Godhra section railway line है, या दोस्तों आपसे पूछा जाए आपसे पूछा जाए Taranga hill Ambaji Abu road railway line है बच्चे, इनमें से कौन से रेलवे लाइन को मंजूरी दे दी गई है? कौन से रेलवे लाइन को मंजूरी दे दी गई है गुजरात और राजस्थान को कनेक्ट करने के लिए? यहाँ पे R B R B Tata word बता रहे हैं सर डी होगा, यहाँ पे सुमन कुमारी बता रही है बच्ची बी होगा, और यहाँ पे कश्ती मेरे भाई तो खैर वो वही पूछा गया था। दोस्तों आप याद रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाएगा, अगर आपसे पूछा जाए तो याद रखिएगा दोस्तों, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कनेक्टिविटी प्रदान करने के लिए गतिशीलता में सुधार के लिए, ताकि दोस्तों जल्द से जल्द आवाजाही को बढ़ावा दिया जा सके, बिना ट्रैफिक के बढ़ावा दिया जा सके, उसके लिए दोस्तों राजस्थान और गुजरात को जोड़ा जा रहा है कौन से रेलवे लाइन से, तरंगा हिल, सुनना, तरंगा हिल अंबाजी आबू रोड नई रेल लाइन की मंजूरी मिल चुकी है। यह परियोजना की अनुमति दो हजार सात सौ अंठानवे करोड़ रुपए से सत्ताईस सौ अंठानवे करोड़ रुपए से अधिक है और इसे 2026-27 तक क्या किया जाएगा, पूरा किया जाएगा। यह दो रेलवे लाइन है, उसकी लंबाई की बात करें तो 116 किलोमीटर से अधिक होगी और इसे अंबाजी शक्तिपीठ और अजीतनाथ जैन मंदिर से संपर्क क्या होगा, बढ़ेगा। ये नई लाइन जो अंबाजी आबू रोड नई रेलवे लाइन खुल रही है उससे। साथियों अगर आपसे पूछा जाए Unique Identification Authority of India has launch new mobile app name to performance face authentication, उसका नाम क्या है मेरे साथियों, उसका नाम क्या है? फेस ऑथेंटिकेशन का मतलब दोस्तों आप कई बार मूवियों में देखते होंगे कि एक एक डोर होता है और आपके आंखों की रेटिना के माध्यम से दरवाजा खुलता है। मतलब आप कहें कि एक बहुत अच्छे प्रकार की सिक्योरिटी, सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए UIDAI जो 2016 से काम कर रही है, माफ करना 2016 नहीं 2012 के आसपास से काम कर रही है साथियों, मैं एग्जैक्ट मुझे अभी ध्यान नहीं आ रहा है, लेकिन आधार कार्ड दोस्तों बनाने का काम यही करती है। उसने मोबाइल ऐप दोस्तों लॉन्च किया है। क्या फेस यूआईडी है, स्मार्ट यूआईडी है, या आधार फेस रीडर है, या दोस्तों यूआईडी फेस आरडी है? साथियों कौन सा आप बताना चाहेंगे, कौन सा बच्चे बताना चाहेंगे? ठीक है, ठीक है, ओके, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये बच्चे जरूर याद रखना है, Unique Identification Authority of India के द्वारा दोस्तों कौन सा आधार फेस आरडी, क्या साथियों आधार फेस आरडी द्वारा, आधार फेस आरडी नामक एक, आधार फेस आरडी नामक एक नया मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया बच्चे। इसके माध्यम से आधार धारक धारकों को, जिनके पास भी आधार है, उनकी वास्तविक पहचान को मान्य किया जाएगा और UIDAI के डेटाबेस में दर्ज किया जाए, जाएगा, जाएगा। और मैं आपको बता दूं, आधार नामांकन के समय कैप्चर किया गया था। इस ऐप के इस्तेमाल से जीवन प्रमाण पत्र और कोविन जैसे कई अन्य ऐप के लिए दोस्तों आधार चेहरा प्रमाणीकरण के लिए क्या मिलेगी, गवर्नमेंट को सहारा मिलेगा बच्चे। किस राज्य में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जुलाई 2022 में गति शक्ति विश्वविद्यालय की स्थापना को मंजूरी दे दी है, बताओ। और दोस्तों मैं बता दूं, वो वो ऐसा राज्य है जहां पे नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी भी खोला गया था। पहला रेलवे यूनिवर्सिटी भी दोस्तों वही रेलवे में पूछा जा, जाने वाला प्रश्न है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, वतन प्रेम योजना लेके आया था दोस्तों वो राज्य। दोस्तों गिफ्ट सिटी वहीं पे है।
हाल ही में दोस्तों आप मैं बात करूं ग्लोबल पाटीदार समिट सूरत में हुआ था। देश का पहला बुलेट ट्रेन स्टेशन 2024 तक सूरत में खोला जा रहा है। दोस्तों कल हम लोगों ने देखा था, शायद बैंकिंग के चैनल पे देखा था कि स्वामी अक्षरधाम स्वामी नारायण टेम्पल है गांधीनगर में, और भारत का पहला पोर्टेबल सोलर की बात करें, रूफटॉप सोलर की बात करें तो गांधीनगर के स्वामी अक्षरधाम में लगाया गया है। और मैं साथियों बता दूं, पहला गति शक्ति विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए दोस्तों गुजरात याद रखिएगा। क्या याद रखना है? गुजरात बच्चे, क्या याद रखना है? गुजरात। साथियों जरा गौर फरमाइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है क्योंकि एक एक्ट में भी सुधार किया गया है। सुनना जरा, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने दो हजार, दो हजार बाईस में दोस्तों राष्ट्रीय रेल परिवहन संस्था यानी कि एनआरटीआई को गुजरात में गति शक्ति विश्वविद्यालय की उन्नयन की खोलने की मंजूरी दे दी है। यह विश्वविद्यालय परिवहन क्षेत्र शिक्षा का काम करवाएगा, ट्रेनिंग का, प्रशिक्षण का काम करवाएगा, स्किल का काम करवाएगा, रिसर्च का काम करवाएगा के रूप में काम करेगा। यह विश्वविद्यालय का नाम मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी के लिए सरकार के प्रमुख पीएम गति शक्ति योजना जो 100 लाख करोड़ रुपए से लाई गई है ना साथियों, पीएम गति शक्ति योजना के राष्ट्रीय मास्टर प्लान के रूप पर रखा गया है। जो ये रेलवे यूनिवर्सिटी आ रहा है दोस्तों, गति शक्ति यूनिवर्सिटी, दोस्तों याद रखिएगा पीएम गति शक्ति के मास्टर प्लान के नाम पे रखा गया है। Union cabinet approve the upgrade the National Rail and Transportation Institute to Gati Shakti University. कुल मिला के आप ये भी कह सकते हैं जो बड़ोदरा में यूनिवर्सिटी था बच्चे, मैं आपको बता दूं railway university in Gujarat rename, rename कौन से दोस्तों, जिसका नाम क्या था पहले, नेशनल रेल एंड ट्रांसपोर्ट, क्या साथियों, National Rail and Transport Institute था। इसी का नाम बदल के क्या किया जा रहा है, गति शक्ति विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी किया जा रहा है। तो आपसे ये भी भ्रम पैदा किया जाएगा साथियों, अब ये एक्चुअल में नया नहीं है। एक्चुअल में दोस्तों जो गुजरात के वडोदरा में National Rail and Transport Institute था, उसी का नाम बदल के क्या किया जा रहा है, गति शक्ति यूनिवर्सिटी किया जा रहा है। और उसके लिए साथियों मैं बता दूं, Union Cabinet gave approval the introduce the bill in parliament namely Central University Amendment Bill 2022 to to amend Central University Act 2019 for the sitting the Gati Shakti University विश्वविद्यालय। तो दोस्तों याद रखिएगा, किस दिन को, किस दिन को प्रसिद्ध नेपाली कवि भानुभक्त आचार्य की 209वीं जयंती के रूप में मनाया जाता है बच्चे, किस दिन को मनाया जाता है? जल्दी जल्दी जवाब दे दो दोस्तों, हमारे पास समय कम बचा है, हम लोग जल्दी से आगे बढ़ते हैं।
इनमें से हाँ नेम चेंज किया जा रहा बच्चे, याद रखिएगा। यस दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए तो तेरह जुलाई को नेपाली कवि जिनका नाम है दोस्तों भानुभक्त आचार्य, उनकी 900 जयंती मनाई गई, दो सौ नौवीं जयंती मनाई गई। प्रसिद्ध नेपाली कवि भानुभक्त आचार्य की दो सौ नौवीं जयंती तेरह जुलाई को मनाई गई। और दोस्तों नेपाली भाषा के की आधारशिला रखने के लिए उन्हें आदि कवि, क्या साथियों, उन्हें आदि कवि के नाम से भी जाना जाता है। साथियों वह महान, वे अगर बात करूं दोस्तों, ये महान महाकाव्य रामायण और संस्कृत से नेपाल नेपाली में अनुवाद करने वाले पहले लेखक भी हैं। वह दोस्तों क्या महाकाव्य रामायण का संस्कृत से संस्कृत से नेपाल में नेपाली में अनुवाद करने वाले पहले व्यक्ति भी हैं। दोस्तों याद रखिएगा अनुभक्त आचार्य, उनकी जयंती को भानु जयंती के रूप में जाना जाता है। क्या साथी, वो भानु जयंती के रूप में भी जाना जाता है। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए जुलाई 2022 में किस देश के वैज्ञानिकों ने सार्स कोविड टू को निष्क्रिय करने के लिए एक नया तंत्र विकसित किया है? चाइना, जर्मनी, इंडिया या फिर फ्रांस? कौन से देश के, कौन से देश के दोस्तों बता दो जरा, सही जवाब क्या है बच्चे? मेरे लड्डू गोपालो जरा बताना सही जवाब क्या बताते हो। किस देश के वैज्ञानिकों ने सार्स कोविड टू को निष्क्रिय करने के लिए, यस यहाँ पे प्रीति बच्चे का जवाब सही आया है, कश्ती मेरे भाई ने जवाब सही दिया है। यस आप याद रखना इंडिया बच्चे, इंडिया के साइंटिस्टों ने जो सार्स कोविड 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 टू है दोस्तों उसको निष्क्रिय करने के लिए एक नया तंत्र खोजा है। और दोस्तों इंडिया की कौन सी इंस्टीट्यूट ने, IIS Indian Institute of Science के वैज्ञानिकों ने सिंथेटिक पेस्टिसाइड का एक नया वर्ग विकसित किया है, जो न केवल सार्स कोविड टू के वायरस को की कोशिकाओं में प्रवेश करने से रोकता है और साथ ही दोस्तों वायरस के कणों को एक साथ जोड़कर जीवित कोशिकाओं को संक्रमित करने से उनकी क्षमता को भी क्या करता है, कम करता है। आप संक्रमित नहीं कर पाएंगे। यह नया तंत्र दोस्तों सार्स कोविड टू जैसे वायरस को निष्क्रिय करने के लिए दोस्तों क्या है, एक प्रकार का विकल्प प्रदान करता है। तो कुल मिला के सार्स कोविड टू को निष्क्रिय करने के लिए, इनएक्टिव करने के लिए कहाँ के साइंटिस्टों ने एक एक दोस्तों अलग प्रकार का दोस्तों क्या खोजा है, खोज की है, डेवलप खोज की है। तो आप बताइएगा इंडिया के साइंटिस्टों ने। भारत और बांग्लादेश के अगले उच्चायुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? उच्चायुक्त दोस्तों आपसे पूछा जाए हाई कमिश्नर कौन बनेंगे? दोस्तों ट्रेन याद है ना, मैथिली बंधन और मैत्री एक्सप्रेस और सवा संविधान संशोधन इंडिया और बांग्लादेश से जुड़ा हुआ है बच्चे, जो हमने लैंड डिस्प्यूट को दूर किया था। और हाई कमिश्नर कौन बन रहे हैं तो आप बताइएगा मुस्तफिजुर रहमान। क्या साथियों, मुस्तफिजुर रहमान दोस्तों इंडिया और बांग्लादेश के हाई कमिश्नर के तौर पे दोस्तों अपॉइंटमेंट किया गया है बच्चे। ठीक है, बस यही बात है, याद रखिएगा। अगर दोस्तों आपसे पूछा जाए जुलाई 2022 के लिए आईसीसी ओडीआई टीम रैंकिंग में भारत के पुरुष पुरुष क्रिकेट टीम की रैंकिंग क्या है? पांचवें रैंकिंग पे है भारत की, या दोस्तों चौथे या तीसरे रैंक पे या सेकंड रैंक पे है? कौन से रैंक पे है बच्चे? डी सेकंड रैंक पे बता रहे हो क्या? अगर दोस्तों आपसे पूछा जाए ICCI ODI team ODI team ranking में भारत की रैंकिंग क्या है दोस्तों? थर्ड रैंक पे है। दोस्तों मैं बता दूं, भारत की जुलाई 2022 के लिए आईसीसी ओडीआई टीम रैंकिंग में पाकिस्तान को पछाड़ कर 108 रेटिंग अंकों अंकों के साथ भारत तीसरे स्थान पर पहुंच गया है। दोस्तों द ओवल क्रिकेट मैदान में इंग्लैंड के खिलाफ तीन मैचों की श्रृंखला में पहले मैच में शानदार न्यूजीलैंड 127 रेटिंग अंकों के साथ तालिका में शीर्ष पे न्यूजीलैंड पहले पे है दोस्तों, याद रखिएगा, और इंग्लैंड दूसरे पे है, भारत महान तीसरे पे है। खत्म बात, खत्म बात। दोस्तों भारत में तेज तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी को दोस्तों ओडीआई में सबसे तेज 150 विकेट लेने वाले दोस्तों पहले भारतीय बने हैं। याद है हम लोगों ने परसों ही पढ़ा था, सबसे तेज ओडीआई मैचों में 150 विकेट लेने वाले दोस्तों पहले भारतीय कौन बने हैं? तो आप बताइएगा मोहम्मद शमी। इंग्लैंड के बल्लेबाज जो रूट ने किनका रिकॉर्ड तोड़ा था साथियों? तो हमने देखा था हमारे सुनील गावस्कर का रिकॉर्ड तोड़ा था। भारत के स्पिनर रविंद्र चंद्र अश्विनी ने श्रीलंका के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच में कपिल देव के का दोस्तों एक सौ एक सौ दोस्तों चौंतीस विकेटों का रिकॉर्ड तोड़ा था। ऋषभ पंत ने दोस्तों फरवरी 2022 में पंद्रहवें वार्षिक ईएसपीएन क्रिक इन्फो पुरस्कार में ब्रिस्बेन में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 89 रनों के खिलाफ श्रृंखला में विजेता पारी कर सिर्फ शीर्ष टेस्ट बल्लेबाजी का अवार्ड भी जीता था। वहीं मैं बात करूं दोस्तों टेस्ट गेंदबाजी का अवार्ड काई काइल जैमिसन को उनके पांच विकेट पर 31 रन देने के लिए दोस्तों मिला था। अगर आपसे मैं पूछूं पूछूं न्यूजीलैंड के कौन से वो कप्तान हैं, तो याद रखिएगा केन विलियमसन को पंद्रहवें वार्षिक ईएसपीएन क्रिक इन्फो अवार्ड 2022 में captain of the year captain of the year के लिए चुना गया था। साथियों आपसे पूछा जाए what is the rank of India global gender gap index? Global gender gap index में 131 है, 127 है, 121 है या फिर 135 है बच्चे, कौन सा बताओगे, कौन सा बताओगे? यस साथियों मैं आपको देख पा रहा हूं, प्रीति बच्चे हो गए, कश्ती हो गए, रोनी हो गए, यस आप सभी का जवाब बच्चे बिल्कुल सही है। आप बताइएगा ग्लोबल जेंडर जो इंडेक्स है उसमें भारत की रैंकिंग दोस्तों 135 है। ग्लोबल जेंडर इंडेक्स में कुल 146 देश शामिल किए गए हैं साथियों, और ये किसके द्वारा? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, कहाँ की संस्था दोस्तों? स्विट्जरलैंड की संस्था है, और ये 2006 से दोस्तों इस रिपोर्ट को निकाल लिए। कई बार पूछा जाता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की अभी बैठक भी हुई थी दोस्तों स्विट्जरलैंड के कहाँ पे, दावोस में, दावोस में बैठक भी हुई थी। अगर आपसे भारत की रैंकिंग पूछा जाए तो 135वें नंबर पे है मेरे साथियों, 135वें नंबर पे है। पहले नंबर पे कौन है? आयरलैंड है। सेकंड नंबर पे फिनलैंड है, थर्ड नंबर पे नॉर्वे है। वैसे इंडिया की रैंकिंग क्या है साथियों, आपसे पूछा जाए तो ग्लोबल जेंडर गैप में 135वें नंबर पे है। अगर आपसे पूछा जाए साथियों, अगर आपसे पूछा जाए महाराष्ट्र के महान मेट्रो, महान मेट्रो, हाँ कल का आप दोस्तों कल का क्वेश्चन आ चुका है, कल का क्वेश्चन आ चुका है, एक बार हम फटाफट कर लेते हैं बच्चे। महाराष्ट्र के महान मेट्रो और इनमें से किस संस्था ने एशिया के सबसे लंबे मल्टी लेयर वायडक्ट का निर्माण करने की, तो दोस्तों National Highway and Authority of India, याद रखिएगा। ठीक है दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए जापान सरकार द्वारा Order of the Rising Sun Gold and Silver Star से किसे सम्मानित किया गया था, तो दोस्तों आपको याद होना चाहिए किसको दोस्तों, नारायण कुमार को। ये गलत था दोस्तों, नारायण कुमार को दोस्तों भारत और जापान के बीच में संबंधों को बढ़ावा देने के लिए नारायण कुमार को दोस्तों कौन सा Rising Sun Gold and Silver Star से अवार्ड से नवाजा गया था। किस राज्य सरकार ने दोस्तों जुलाई 2022 में महत्वाकांक्षी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो दोस्तों 2016 फरवरी से लॉन्च किया गया था, आंध्र प्रदेश ज्वाइन करने जा रहा बच्चे। अगर आपसे पूछा जाए कौन सा भारतीय क्रिकेटर जुलाई में एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय में सबसे तेज 150 विकेट बनाने वाला, तो अभी तो हम लोग पढ़ के आ रहे हैं साथियों, अभी तो पढ़ के आ रहे हैं मोहम्मद शमी। अगर आपसे पूछा जाए प्रख्यात सामाजिक कार्यकर्ता और पद्मश्री से सम्मानित हाल ही में वो कौन से व्यक्ति थे, तो दोस्तों याद रखिएगा हमने देखा था अवधेश कौशल का निधन हुआ था। अगर दोस्तों आपसे पूछा जाए कि जून 2022 के महीने में श्याम श्यामा प्रसाद मुखर्जी रुर्बन मिशन के डेल्टा रैंकिंग में कौन सा राज्य टॉप पे था बच्चे, तो हम लोगों ने देखा था झारखंड सबसे टॉप पे था। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए भारत के औषधि महानियंत्रक ने ने दोस्तों इनमें से किसके खिलाफ देश के पहले स्वदेशी रूप विकसित करने का मानव पेपिलोमावायरस वैक्सीन की मंजूरी दे दी है, किसको दिया था साथियों, तो हमने देखा था सर्वाइकल कैंसर को, सर्वाइकल कैंसर को बच्चे, यस यस यस। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए स्पेन में आयोजित गिजोन शतरंज मास्टर टूर्नामेंट में किसने जीत हासिल की थी बच्चे, डी क्या साथियों डी डी गु, गुकेश थे। अगर आपसे पूछा जाए किस कंपनी ने भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित लिथियम आयन सेल को पेश किया है, N M C two one seven zero, तो ओला इलेक्ट्रिक हम लोगों ने पढ़ा था बच्चे, ओला इलेक्ट्रिक। केंद्र की नई शिक्षा नीति को लागू करने वाला देश का पहला राज्य दोस्तों कौन बना है? उत्तराखंड बना है। दोस्तों निम्नलिखित में से किसने गुजरात सर्कल के के लिए एक एकीकृत लाइसेंस प्रदान करने के लिए दूरसंचार विभाग के आशय पत्र प्राप्त किया है बच्चे? तो याद रखना दोस्तों अडानी, अडानी ग्रुप था, अडानी ग्रुप था बच्चे, अडानी ग्रुप। दोस्तों आपसे पूछा जाए मोंटी नॉर्मन का निधन हो गया, वे प्रसिद्ध क्या थे? तो कंपोजर थे मेरे साथ साथियों, संगीतकार थे। अगर आपसे पूछा जाए आईआरआरएस दक्षिणी एशिया क्षेत्रीय केंद्र के चरण टू की गतिविधियों के प्रारंभ करने के लिए दोस्तों इनमें से किस डिपार्टमेंट ने, तो डिपार्टमेंट ऑफ दोस्तों एग्रीकल्चर एंड फार्मर वेलफेयर के साथ समझौता किया था। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों इनमें से कौन से जगह पे राज्य में कृषि और बागवानी मंत्रियों की दो दिवसीय बैठक हुई है, किसकी दोस्तों? एग्रीकल्चर और दोस्तों हॉर्टिकल्चर मंत्रियों की बैठक हुई है, तो दोस्तों बैंगलोर में हुआ था। अगर मेरे साथियों आपसे पूछा जाए किस देश के वाई, वाइस एडमिरल लिबरल एनियो जेनेलोटे का नेतृत्व में एक नौसेना प्रतिमंडल पश्चिमी कमान का दौरा करेगा साथियों, तो हम लोगों ने देखा था ब्राजील। क्या साथियों? ब्राजील। दोस्तों शूटिंग में किसने दक्षिण कोरिया के चांगवन में अंतरराष्ट्रीय शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन विश्व कप में 10 मीटर के एयर राइफल मिक्स टीम में भारत फाइनल में दूसरा स्वर्ण पदक जीता था? तो दोस्तों मेहुल चौ गौस थे और दोस्तों साहू तुषार थे, जो आपको दिख नहीं पा रहा साथियों, जो दिख नहीं पा रहा है। अगर आपसे पूछा जाए कौन सा एक्सप्रेसवे भारत के पहले पहले दोस्तों एलिवेटेड अर्बन, तो ये द्वारका एक्सप्रेसवे था साथियों। बस साथियों यहीं पे खत्म होता है अपना सेशन। और एक बार मैं सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा मेरे साथियों कि मैं दिन पे दिन प्रयास कर रहा हूं कि एडिशनल न्यूज बहुत ज्यादा से ज्यादा आपको दिया भी जाए और आपका रिवीजन भी समय पे करवाया जाए। यकीन मानो साथियों, ये बिहार का भले आप थंबनेल देखते हो, लेकिन दोस्तों जो करंट अफेयर है वो डेली इतने ही करंट अफेयर आते हैं। आप किसी भी संस्था पे चले जाइए, यही करंट अफेयर आपको मिलने वाले हैं। मैं दोस्तों प्रयास कर रहा हूं हर एक एग्जाम के लिए दोस्तों, ये कहे चाहे आप बिहार की दे रहे हो, उत्तराखंड की परीक्षा दे रहे हो, रेलवे की दे रहे हो, एसएससी की दे रहे हो, हर एक एग्जाम के लिए ये करंट अफेयर क्या है आपके लिए बेनिफिट होने वाला है। तो एक बार प्लीज यार दोस्तों आप अपने भाई के लेक्चर को जरूर शेयर कीजिएगा। चलो bye bye and take care, सभी लोग ख्याल रखना मेरे साथियों।